आपके सामने चार रिएक्शन लिखा हुआ है और बोला इसमें से कौन सा REDOX नहीं होगा। तो ध्यान देना, REDOX रिएक्शन का मतलब क्या होता है, जहाँ पे आपका लॉस और गेन दोनों होता है। तो जहाँ पे लॉस और गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन दोनों हो रहा है तो उसको हम REDOX बोलते हैं। तो ध्यान देना, जो पहला रिएक्शन है उसमें जिंक का ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो से प्लस टू में जा रहा है और कॉपर जो है प्लस टू में से जीरो में जा रहा है। तो बेसिकली डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। तो यहाँ पे जिंक का ऑक्सीडेशन हो रहा है और कॉपर का रिडक्शन हो रहा है, तो ये REDOX हो जाएगा, तो REDOX होगा। ठीक है, जो सेकंड है, सेकंड में क्या है आपका जो के सी एल ओ थ्री है उसमें सी एल है अपने प्लस फाइव स्टेट में जो कि जा रहा है जीरो स्टेट में, और जो आई है जीरो स्टेट में वो जा रहा है अपने प्लस फाइव स्टेट में, यानी यहाँ पे क्लोरीन रिड्यूस हो रहा है और आयोडीन का ऑक्सीडेशन हो रहा है, तो ये भी REDOX होगा। S two plus C L two में एस टू जीरो स्टेट में, C L two zero state में है, ये फॉर्म करेगा एच सी एल, तो यहाँ पे एच का प्लस वन स्टेट होगा, सी एल का माइनस वन होगा, यानी यहाँ पे हाइड्रोजन का रिडक्शन ऑक्सीडेशन हो रहा है और सी एल टू का क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है क्लोरीन का, तो ये भी आपका REDOX का एग्जाम्पल होगा। जो लास्ट में है जो B S L two plus sodium sulphate, इसमें क्या हो रहा है, बस आयन का एक्सचेंज हो रहा है। तो बैरियम का यहाँ प्लस टू है, बैरियम यहाँ प्लस टू है, क्लोरीन माइनस वन है, यहाँ पे क्लोरीन माइनस वन है, सोडियम प्लस वन है, सोडियम यहाँ भी प्लस वन है, सल्फेट में एस का प्लस जो भी यहाँ सल्फेट है, सल्फेट यहाँ पे कॉमन आ गया। तो इस पूरे, पूरे प्रोसेस में सिंपल आपका आयन का एक्सचेंज हो रहा है, यानी ये आपका डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का एग्जाम्पल है। तो इस प्रोसेस में कहीं भी ऑक्सीडेशन से चेंज नहीं हो रहा, तो यहाँ पे कोई भी लॉस और गेन इलेक्ट्रॉन नहीं हो रहा है, तो आपका REDOX नहीं होगा। यानी जो फोर्थ ऑप्शन है हमारा REDOX रिएक्शन का एग्जाम्पल नहीं है, तो fourth option according to given question correct होगा हमारा। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस एंड सॉल्यूशन। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन से पूछा जा रहा है इसमें से कौन सा रिएक्शन REDOX रिएक्शन होगा। तो ध्यान देंगे, REDOX का मतलब होता है जहाँ पे लॉस और गेन दोनों हो रहा होगा, किसका, इलेक्ट्रॉन्स का। तो पहला ध्यान देंगे, पहला जो प्रोसेस है इवेपोरेशन ऑफ वाटर। इसमें सिंपली क्या होता है, वाटर का लिक्विड से गैसेस फेज में बस इसका स्टेट चेंज हो रहा है, तो इसमें कोई भी लॉस और गेन तो इन्वॉल्वमेंट है नहीं, तो इसको आप REDOX नहीं बोलोगे। ठीक है, नेक्स्ट बोला गया बी वाले में बोथ ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन। तो जहाँ पे ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों होता है, इसका मतलब यहाँ पे लॉस और गेन दोनों हो रहा है, इसका मतलब इसको आप REDOX बोलोगे, यानी बी आपका करेक्ट आंसर होगा। ठीक, अगर हम सी का बात करते हैं तो सी बेसिकली क्या है, एसिड और बेस रिएक्शन है, इसमें न्यूट्रलाइजेशन होता है। अब इस न्यूट्रलाइजेशन प्रोसेस में क्या होता है कि एसिड प्लस बेस मिलकर क्या बनेगा, सॉल्ट बनेगा और वाटर बनेगा। तो इसमें किसी भी एलिमेंट का ऑक्सीडेशन स्टेट चेंज नहीं हो रहा है यहाँ पे, यानी कोई भी लॉस और गेन नहीं होगा। आप चेक कर लेना, एच यहाँ प्लस वन स्टेट में है, यहाँ भी एच का प्लस वन स्टेट रहेगा। सल्फर का यहाँ प्लस थ्री स्टेट है, यहाँ भी सल्फर का प्लस थ्री स्टेट है। सोडियम यहाँ प्लस वन स्टेट में है, सोडियम का यहाँ भी प्लस वन स्टेट है। ओ का यहाँ पे माइनस टू हर जगह पे, यहाँ भी हर जगह माइनस टू होगा। तो यहाँ पे कहीं भी लॉस और गेन का नहीं होगा, इसका मतलब सी भी आपका REDOX नहीं होगा। डी में बात करते हैं, एटमॉस्फेयर में ओ थ्री का फॉर्मेशन होता है फ्रॉम ओ टू, तो ओ थ्री अगर ओ टू से बनेगा तो इसमें आप देखोगे तो यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो है, यहाँ भी जीरो है, तो यहाँ भी कोई भी गेन या लॉस नहीं हो रहा है। इसका मतलब क्या है, इसको भी REDOX नहीं बोलोगे। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ये होगा ऑप्शन बी, जहाँ पे ऑक्सीडेशन यानी जहाँ पे loss of electron and reduction यानी गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन दोनों साथ साथ होगा, उसको हम बोलते हैं REDOX रिएक्शन। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस एंड सॉल्यूशन। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन पूछा गया है कि किस मेटल के कॉन्टेक्ट में जिंक क्लोराइड का सॉल्यूशन जब डालोगे तो उसमें जिंक प्लस टू का जो कॉन्सेंट्रेशन है वो डिक्रीज नहीं करेगा। तो ध्यान देना, जिंक जो प्लस टू के सॉल्यूशन में अगर आप जिंक से ज़्यादा रिएक्टिव का मेटल डालते हो, यानी जो मेटल जिंक से ज़्यादा रिएक्टिव है तो उस वो क्या करेगा, जिंक को डिस्प्लेस करेगा, जिंक को डिस्प्लेस करेगा तो जिंक प्लस टू का जो कॉन्सेंट्रेशन है उसको डिक्रीज करेगा। तो यहाँ पे ध्यान देना, lead, gold, silver and aluminium में जिंक से ज़्यादा रिएक्टिव मेटल कौन है तो आपको पता है, इन सब में जिंक से ज़्यादा रिएक्टिव मेटल कौन है, एल्यूमिनियम यानी बी है। तो जब एल्यूमिनियम इसमें डालोगे तो एल्यूमिनियम क्या करेगा, जिंक प्लस टू को डिस्प्लेस करेगा उसके एक्वा सॉल्यूशन से और खुद आएगा अपने एक्वा सॉल्यूशन में और जिंक बाहर जाएगा। इस प्रोसेस में जिंक प्लस टू का कॉन्सेंट्रेशन क्या होगा, डिक्रीज करेगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा ये होगा ऑप्शन बी। ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग सामने एक इक्वेशन दिया हुआ है जिसमें डाइक्रोमेट आयन को ट्रीट किया गया है सल्फाइड आयन के साथ इन एसिडिक मीडियम। तो डाइक्रोमेट आयन खुद को कन्वर्ट किया है क्रोमियम प्लस थ्री में और यहाँ पे सल्फाइड गया है ऑक्सीडेशन के सल्फेट में। तो बोला गया इसका बैलेंस इक्वेशन का जो कोएफिशिएंट है ए बी सी आपको बताना है। तो ध्यान देना, इसको अगर हम देखें तो डाइक्रोमेट आयन में क्रोमियम का ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस सिक्स होता है एंड सल्फाइट में सल्फर का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगा, प्लस फोर होगा। एसिडिक मीडियम में होता है क्या है, क्रोमियम प्लस थ्री में गया है यहाँ पे, चूँकि यहाँ पे दो क्रोमियम है तो यहाँ दो लगा देते हैं हम लोग, ठीक है, और यहाँ पे सल्फाइट गया है सल्फेट में। तो आप देखोगे तो यहाँ पे अल्टीमेटली छः इलेक्ट्रॉन का क्या हो रहा है, गेन हो रहा है, और यहाँ पे आपका दो इलेक्ट्रॉन का क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। तो अब लॉस गेन को इक्वेट करो तो क्या होगा, इस लॉस को आप तीन से मल्टीप्लाई करोगे, यहाँ पे तीन लिखोगे तो यहाँ पे तीन आएगा, यहाँ पे तीन आएगा, यानी सल्फाइट और सल्फेट का जो कोएफिशिएंट होगा वो थ्री होगा, यानी जो बी है यहाँ पे वो तीन होगा।
अगर हम ए का बात करते हैं तो यहाँ पे जो ए है आपको दिख रहा है, ए का वैल्यू क्या होगा, वन होगा। क्या होगा, वन होगा, ठीक है। तो चूंकि यहाँ पे यहाँ पे टू ऑलरेडी लिखा हो तो यहाँ पे क्या होगा, वन होगा। तो ए के बदले आप क्या पुट कर सकते हो, वन। तो बी होगा थ्री, ए होगा वन। तो ए वन और बी थ्री, इतना तो कंफर्म हो चुका है। अब ध्यान देना लेफ्ट साइड में चार्ज कितना है, तो लेफ्ट साइड में आपके पास डाइक्रोमेट में माइनस टू चार्ज है और सल्फाइट में माइनस टू चार्ज है, बट यहाँ पे तीन सल्फाइट है तो यहाँ पे टोटल चार्ज क्या होगा, माइनस सिक्स। नेट चार्ज क्या होगा लेफ्ट साइड का, माइनस एट। और राइट में क्या है, राइट में आपके पास सी आर प्लस थ्री है और दो C R plus three plus three का प्लस सिक्स चार्ज होगा और तीन सल्फेट का माइनस सिक्स चार्ज होगा। नेट चार्ज क्या हो जाएगा, जीरो। तो राइट का चार्ज जीरो है। चार्ज बैलेंसिंग के लिए आप एच प्लस यूज करोगे तो एच प्लस कितना यूज करोगे, तो आप एट एच प्लस ऐड करोगे लेफ्ट साइड में। तो एच प्लस के पास जो कोफिशिएंट होगा ए क्या हो जाएगा, यानी सी हो जाएगा एट। तो आपका जो बैलेंस इक्वेशन का जो ए बी सी इस क्वेश्चन पूछा गया है वो हो जाएगा वन थ्री एंड एट, यानी आपका जो ऑप्शन सी होगा ये सी ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। तो ये था इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन एनालिसिस। मूव करता हूँ लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि कौन सा गिवन ऑप्शन में से डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ध्यान देना डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में होता क्या है, जो मोर रिएक्टिव मेटल है वो लेस रिएक्टिव मेटल को उसके सॉल्ट के एक्वा सॉल्यूशन से क्या करता है, डिस्प्लेस करता है। तो इसको देखोगे तो पहला जो ऑप्शन ए है इसमें डिकम्पोजिशन हो रहा है, तो ये आपका डिकम्पोजिशन रिएक्शन का एग्जाम्पल होगा। सेकंड वाले में भी आप डिकम्पोज करो तो ये भी क्या होगा, डिकम्पोजिशन का एग्जाम्पल होगा। सी जो ऑप्शन दिया उसमें क्या है, एल्यूमिनियम मोर रिएक्टिव मेटल है, तो एल्यूमिनियम क्या कर रहा है, क्रोमियम को उसके ऑक्साइड से क्या करेगा, डिस्प्लेस कर रहा है। तो यहाँ पे आपका जो मोर रिएक्टिव मेटल है वो लेस रिएक्टिव मेटल को क्या कर रहा है, डिस्प्लेस कर रहा है यहाँ पे। तो यानी एल्यूमिनियम खुद को भेज रहा है एल्यूमिनियम ऑक्साइड में और क्रोमियम ऑक्साइड से क्रोमियम बाहर जा रहा है। तो आपका जो मेटल डिस्प्लेसमेंट का एग्जाम्पल बोला है तो मेटल डिस्प्लेसमेंट ऑप्शन सी में होगा, ठीक है। इनफैक्ट ऑप्शन जो डी है वहाँ भी डिस्प्लेसमेंट है, वहाँ पे क्या हो रहा है कि H प्लस जो आयन है वो उसमें देखोगे तो हाइड्रोजन और आयरन में ज़्यादा रिएक्टिव मेटल कौन होता, एलिमेंट कौन होता है, तो आपका जो आयरन है ज़्यादा रिएक्टिव एलिमेंट है एज कम्पेयर टू एच, तो आयरन क्या करता है H प्लस के सॉल्यूशन से उसको डिस्प्लेस करेगा। तो यहाँ पे जो डिस्प्लेसमेंट है इसको बोलेंगे हम लोग नॉन मेटल डिस्प्लेसमेंट, यानी आपका नॉन मेटल डिस्प्लेस हो रहा है। तो क्वेश्चन में पूछा गया क्या गया था बच्चा लोग आपसे, तो क्वेश्चन पूछा गया था मेटल डिस्प्लेसमेंट, इसलिए हमारा जो करेक्ट आंसर क्या होगा, सी होगा। अगर क्वेश्चन बोला जाता कि इसमें से कौन सा रिप्रेजेंट कर रहा है नॉन मेटल डिस्प्लेसमेंट, तो हम लोग डी को केस में टिक करते हैं। तो ये था इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन एनालिसिस। मूव करता हूँ हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग सामने एक रिएक्शन दिया और बोला इसमें कार्बन का जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो कहाँ से कहाँ चेंज हो रहा है। तो लेफ्ट साइड में सी एच फोर में अगर सी का एक्स मानते हो तो एच का क्या होगा, प्लस वन होगा, उस केस में कार्बन आ जाएगा माइनस फोर। और राइट साइड में आपके सी सी एल फोर में क्लोरीन ज़्यादा इलेक्ट्रिक एलिमेंट होता है एज कम्पेयर टू कार्बन, तो उसमें सी एल को मानोगे माइनस वन और एक्स निकालोगे तो आपका जो वैल्यू आ जाएगा उसी का वैल्यू आ जाएगा प्लस फोर, यानी जो आपका ऑक्सीडेशन स्टेट है कार्बन का वो माइनस फोर से प्लस फोर की तरफ मूव कर रहा है, यानी इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कार्बन का जो ऑक्सीडेशन स्टेट है माइनस फोर से प्लस फोर में चेंज हो रहा है। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग सामने बोला गया है what is the correct structure of tribromo octa oxide, यानी basically B R three O eight का फिगर आपसे पूछा गया है। ध्यान देना ये इसका फिगर आपके एन सी ई आर टी में REDOX चैप्टर के ग्रीन बॉक्स, इन लास्ट में ग्रीन बॉक्स रहता है, उसमें बना के दिया हुआ है आपके एन सी ई आर टी में। तो ऐसा नहीं कि फिगर आपके एन सी ई आर टी में नहीं है, तो एन सी ई आर टी में है। तो आपको ध्यान देना है एन सी ई आर टी के हर लाइन हर बॉक्स जो ड्रॉ किया हुआ है उसको आपको ध्यान से देखना है, आपको आपका मैक्सिमम क्वेश्चन का आंसर एन सी ई आर टी में मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो इसका जो फिगर बनता है उसका फिगर ऑप्शन बी से मैच करेगा, यानी बेसिकली यहाँ पे तीन ब्रोमीन कनेक्टेड होता है सिंगल बॉन्ड से, और लेफ्ट एंड राइट का जो बी आर होता है उसमें तीन डबल बॉन्ड ओ होता है और बीच वाले बी आर में दो डबल बॉन्ड ओ होगा। तो इसका करेक्ट स्ट्रक्चर होता है बी। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलो इस क्वेश्चन बोला गया है कि गिवन चार में से कौन सा रिएक्शन जो होगा डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा होगा। तो डिस्प्रपोर्शनेशन का मतलब क्या होता है, जहाँ पे सेम ही एलिमेंट का ऑक्सीडेशन होगा और उसी का रिडक्शन होगा। ध्यान देना पहला वाला जो है उसमें क्या है, कॉपर का प्लस वन स्टेट है, तो यहाँ पे दो कॉपर है, तो दो कॉपर में एक कॉपर का प्लस वन कहाँ जा रहा है, जीरो स्टेट में रिड्यूस हो रहा है, दूसरा कॉपर प्लस कहाँ जा रहा है, प्लस टू में नहीं ऑक्सीडाइज हो रहा है, यानी ये आपका डिस्प्रपोर्शनेशन का एग्जाम्पल होगा, क्योंकि यहाँ पे सेम एलिमेंट क्या हो रहा है, ऑक्सीडाइज भी हुआ और वही एलिमेंट क्या हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है। तो पहला करेक्ट है। सेकंड देखते हैं हम लोग, यहाँ पे M N O four minus two जिसका एम एन का ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस सिक्स होता है, एक खुद को plus seven N plus four में चेंज कर रहा है, यानी एम एन प्लस सिक्स से प्लस सेवन जा रहा है, ऑक्सीडाइज किया, और एम एन एलिमेंट है प्लस सिक्स से कहाँ जा रहा है, प्लस फोर हो रहा है, मतलब रिड्यूस कर रहा है, यानी यहाँ पे सेम एलिमेंट कहीं ऑक्सीडेशन हो रहा है और उसी का रिडक्शन हो रहा है, इसका मतलब ये भी क्या होगा, डिस्प्रपोर्शनेशन को रिप्रेजेंट करेगा। तो आपका वन एंड टू दोनों करेक्ट होगा। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग थर्ड में। थर्ड में क्या है, यहाँ पे के एम एन ओ फोर में एम एन का प्लस सेवन स्टेट है और राइट में M N plus six N plus four में है, तो यहाँ पे एम एन ओनली रिड्यूस हो रहा है, प्लस सेवन से प्लस सिक्स जा रहा है एंड प्लस सेवन से प्लस फोर जा रहा है, तो इसको डिस्प्रपोर्शनेशन नहीं बोलेंगे। फोर्थ वाले में आपके पास M N O four minus में एम एन का प्लस सेवन स्टेट है और यहाँ पे एम एन का प्लस टू स्टेट है, दोनों जो है प्लस फोर में कन्वर्ट कर रहा है, तो ये भी डिस्प्रपोर्शनेशन नहीं होगा। ये डिस्प्रो यहाँ बेसिकली है क्या, यह ये डिस्प्रपोर्शनेशन का रिवर्स है, ये डिस्प्रपोर्शनेशन का रिवर्स है, तो इसको हम बोलते हैं कॉन प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन। तो जो फोर्थ है वो कॉन प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन का एग्जाम्पल होगा, कॉन प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन का एग्जाम्पल होगा ये, ठीक है। तो ये भी डिस्प्रोपोर्शन से तो नहीं बोलेंगे, यानी हमारा जो वन और टू है वही डिस्प्रोपोर्शन होगा, यानी आपका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी होगा, यानी वन एंड टू ओनली। ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन आपसे पूछा गया है what is the oxidation state of chromium in C R O six. तो ध्यान देंगे अगर हम मैथमेटिकल तरीके से क्रोमियम को ऑक्सीडेशन से निकालेंगे तो यहाँ पे क्रोमियम को के वैल्यू का हम एक्स मानते हैं तो वो होता है माइनस टू मैथमेटिकल तरीके में, तो x plus six into minus two equal to zero. तो यहाँ से आपका आंसर निकल के आ जाएगा प्लस ट्वेल्व, और प्लस ट्वेल्व जो है आपके ऑप्शन में भी दिया हुआ है बी ऑप्शन में। तो आप क्या करोगे, बी ऑप्शन का टिक कर दोगे। बट प्रॉब्लम क्या है यहाँ पे आएगा कि क्रोमियम जो है, क्रोमियम का जो मैक्सिमम पॉसिबल ऑक्सीडेशन स्टेट होता है वो प्लस सिक्स ही हो सकता है, इसके बियॉन्ड क्रोमियम शो ही नहीं करता। तो यहाँ जो प्लस ट्वेल्व आप निकाले हो ये रॉन्ग होगा, ये रॉन्ग होगा कि chromium by default plus six उसका मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट होता है, उसके beyond chromium further higher oxidation state exhibit नहीं कर सकता है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे, तो इस क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको सी आर ओ सिक्स का स्ट्रक्चर पता होना चाहिए था। तो सी आर ओ सिक्स जो होता है आपका फैन शेप होता है, यानी इसमें बेसिकली तीन पेरोक्साइड लिंकेज इस तरह से कनेक्टेड होते हैं, इसको बोल सकते हो फैन की तरह होता है, फैन शेप्ड। अब सिंपली क्या करोगे आप, इसमें क्रोमियम और ओ के बॉन्ड को ब्रेक करना स्टार्ट करो। तो अगर यहाँ पे क्रोमियम और ओ में कितना बॉन्ड बना हुआ है, तो छः बॉन्ड बना हुआ है, तो हर बॉन्ड को जब तोड़ोगे तो क्रोमियम का जो कि अल्टरनेटिव डी ओ से कम है, तो हर बॉन्ड के तोड़ने पे क्रोमियम पे चार्ज कितना आएगा, प्लस। तो यहाँ पे छः प्लस बिल्ड होगा क्रोमियम पे, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्रोमियम पे क्या होगा, छः प्लस बिल्ड होगा। तो अल्टीमेटली क्रोमियम पे ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगा इस केस में, प्लस सिक्स होगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस एंड सॉल्यूशन। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आपके पास इस क्वेश्चन में नाइट्रोजन कंटेनिंग कुछ कंपाउंड दिए हैं और बोला गया है आपको इन कंपाउंड का ऑक्सीडेशन स्टेट जो एन का है इनमें है, तो नाइट्रोजन का जो ऑक्सीडेशन स्टेट है इन कंपाउंड में उनको डिक्रीजिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग अरेंज करना है। तो ध्यान देना जो हाईएस्ट स्टेट होगा नाइट्रोजन का होता है नाइट्रिक एसिड में एन का प्लस फाइव स्टेट में होगा। तो दो आपके पास बेसिकली तीन ऑप्शन में प्लस फाइव स्टेट यानी नाइट्रिक एसिड लिखा हुआ है। उसके बाद जो होगा एनओ में होगा, एनओ में क्या होगा, एन का ऑक्सीडेशन क्या होगा, प्लस टू होगा। तो दो जगह आपको एनओ मेंशन किया हुआ। फिर एन टू में एन का ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो होता है और N H four C L में एन का ऑक्सीडेशन स्टेट जो होगा वो होगा माइनस थ्री। तो आप देखोगे जो डिसेंडिंग ऑर्डर में जो ऑक्सीडेशन स्टेट अरेंज किया हुआ है वो क्या हुआ, ऑप्शन ए में।
यानी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट से लोएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट। तो आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस एंड सॉल्यूशन। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन में आपके सामने permanganate ion and oxalate ion को ट्रीट किया गया इन एसिडिक मीडियम में, तो यहाँ पे एक REDOX REACTION होगा जिसमें परमैंगनेट आयन खुद को रिड्यूस करेगा एम एन प्लस टू में, तो इसमें पाँच इलेक्ट्रॉन का गेन होगा, और जो ऑक्सलेट आयन है खुद को भेजेगा सी ओ टू में, यानी यहाँ पे क्या होगा, ऑक्सलेट का कार्बन प्लस थ्री से जाएगा सी ओ टू में प्लस फोर में, तो यहाँ पे चूंकि ऑक्सलेट में दो कार्बन है तो यहाँ दो लगा लो, तो एक कार्बन में एक का लॉस होगा तो दो कार्बन में क्या होगा, दो का लॉस होगा। अब क्या करेंगे हम लॉस गेन को इक्वेट करते हैं, तो लॉस गेन को जब इक्वेट करेंगे तो यहाँ पे आप दो से मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ दो आ जाएगा, और यहाँ पे आपको पाँच से मल्टीप्लाई करना तो यहाँ पे क्या होगा, फाइव आ जाएगा। तो यहाँ पे जो दो इसको आप टेन बना सकते हो। अगले स्टेप में क्या करेंगे हम लोग, चार्ज बैलेंस करते हैं, तो एम एन ओ फोर माइनस पे चार्ज वन है तो यहाँ पे दो पार्टिकल तो क्या होगा, माइनस टू चार्ज यहाँ से आएगा, और ऑक्सलेट पे माइनस टू चार्ज होता है तो पांच पार्टिकल तो यहाँ पे क्या माइनस टेन चार्ज आएगा, तो लेफ्ट साइड का चार्ज कितना हो जाएगा माइनस ट्वेल्व। और राइट साइड में क्या है, राइट साइड में M N plus two charge है तो एम एन प्लस टू का दो पार्टिकल है तो यहाँ पे चार्ज क्या होगा प्लस फोर, तो डिफरेंस ऑफ चार्ज कितना होने वाला है माइनस ट्वेल्व से प्लस फोर यानी सिक्सटीन का डिफरेंस होगा। तो यहाँ पे आप लेफ्ट हैंड साइड में सिक्सटीन एच प्लस को जोड़े जोड़ोगे, इसका मतलब आपका जो लेफ्ट हैंड साइड का कोएफिशिएंट होगा एम एन ओ फोर का टू होगा, ऑक्सलेट का क्या होगा फाइव होगा, और एच प्लस का सिक्सटीन होगा, यानी आपका जो ऑप्शन बी होगा वो होगा इसका करेक्ट आंसर। ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस एंड सॉल्यूशन। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन बोला गया है कि आपका जो सल्फ्यूरिक एसिड है उसका नेचर होता है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह। तो बोला गया है कि इस केस में जो सल्फ्यूरिक एसिड है उसका बिहेवियर ऑक्सीडाइजिंग नहीं है। तो ध्यान देना, पहले वाले ऑप्शन में कॉपर को ये जीरो से प्लस टू में भेज रहा है, यानी यहाँ पे इसका नेचर ऑक्सीडाइजिंग होगा। सेकंड में सल्फर का जीरो से कहाँ भेज रहा है प्लस फोर में, यहाँ पे भी इसका नेचर क्या हो रहा है ऑक्सीडाइजिंग होगा। थर्ड वाले ऑप्शन में कार्बन का जीरो स्टेट से भेजा इसको प्लस फोर स्टेट में, यानी यहाँ पे भी इसका नेचर ऑक्सीडाइजिंग होगा। डी ऑप्शन जो बात कर रहे हैं इसमें कैल्शियम फ्लोराइड में डालेंगे एच टू फोर, तो बेसिकली इसमें बस क्या हो रहा है आयन का एक्सचेंज हो रहा है, इसमें किसी का भी ऑक्सीडेशन से चेंज नहीं हो रहा है। कैल्शियम प्लस टू में यहाँ पे है, यहाँ भी कैल्शियम प्लस टू में है, यहाँ पे फ्लोरीन का ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस वन है, यहाँ भी माइनस वन है, एच का प्लस वन है, यहाँ भी प्लस वन है, सल्फर का प्लस सिक्स यहाँ भी, यहाँ भी प्लस सिक्स है, और ओ का है माइनस टू है तो वहाँ भी क्या है माइनस टू है। यानी कहीं भी आपका ऑक्सीडेशन से चेंज नहीं हो रहा है, यानी इस केस में जो सल्फ्यूरिक एसिड है उसका नेचर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह नहीं होगा। और यही मेरे क्वेश्चन का डिमांड था, इसका मतलब आपका जो ऑप्शन डी है ये होगा करेक्ट आंसर। तो ये था इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन एनालिसिस। मूव करता हूँ लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग इस क्वेश्चन बोला गया है कि हाइड्रोजन पेरोक्साइड का रोल क्या है इन दोनों रिएक्शन में। तो ध्यान देना, जो पहले वाले रिएक्शन में ओजोन को ट्रीट किया गया एच टू ओ टू से, तो ओजोन जो होता है वो ज़्यादा बेटर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। तो इस केस में क्या होता है, ओजोन खुद को रिड्यूस करेगा, यानी भेजेगा खुद को माइनस टू स्टेट में, और इसको क्या करेगा, ऑक्सीडाइज करेगा, यानी यहाँ पे ओ का माइनस वन जो स्टेट है परऑक्साइड में उसको भेजेगा जीरो स्टेट में, ठीक है। तो इस केस में यानी इस केस में एच टू टू खुद को ऑक्सीडाइज कर रहा है तो क्या होगा, इसमें काम करेगा एज रिड्यूसिंग एजेंट की तरह। सेकंड वाले केस में फिर से क्या हो रहा है, सिल्वर ऑक्साइड से सिल्वर में जा रहा है, यानी सिल्वर खुद को क्या कर रहा है, रिड्यूस कर रहा है, यानी सिल्वर यहाँ पे काम कर रहा है एज ए स्ट्रॉन्ग यानी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह बिहेव कर रहा है। तो एच टू टू खुद को क्या कर रहा है, यहाँ पे माइनस वन से भेज रहा है खुद को जीरो स्टेट में, यानी एच टू टू का ऑक्सीडेशन हो रहा है, यानी इस केस में क्या हो रहा है, एच टू टू बिहेव करेगा जी रिड्यूसिंग एजेंट की तरह। तो सिंपल है ना, सिल्वर ऑक्साइड से सिल्वर निकल रहा है मतलब सिल्वर इसमें रिड्यूस हो रहा है, तो सिल्वर ऑक्साइड का नेचर होगा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, तो एच टू टू का नेचर होगा एज ए रिड्यूसिंग एजेंट की तरह, यानी इसमें एच टू टू का क्या होगा, ऑक्सीडेशन होगा। तो इन दोनों केसेस में क्या है, इन दोनों केसेस में आपका जो एच टू टू है रिड्यूसिंग की तरह बिहेव कर रहा है, यानी ऑप्शन आपका जो ऑप्शन सी होगा, सी इसका करेक्ट आंसर होगा। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस एंड सॉल्यूशन। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन में से पूछा गया है कि किस केस में पेयर ऑफ कंपाउंड एक साथ एग्जिस्ट कर सकता है। तो ध्यान देंगे यहाँ पे आयरन है और टिन है, तो आयरन का दो स्टेट पॉसिबल है, आयरन का plus two and plus three, और टिन का भी दो स्टेट पॉसिबल होता है एस एन का, यानी plus two and plus four. तो होता क्या है कि पहले वाले जो ऑप्शन ए में है कि टिन का जो प्लस टू स्टेट है खुद को भेजना चाहता है प्लस फोर में, टिन का प्लस फोर से ज़्यादा स्टेबल होता है, तो जब ये खुद को ऑक्सीडाइज करेगा तो यहाँ पे जो आयरन का प्लस थ्री स्टेट है उसको रिड्यूस कर देगा आयरन प्लस टू में, यानी इस केस में ये कोएग्जिस्ट नहीं कर पाएगा। सेकंड वाले केस में क्या है कि टिन का फिर से क्या, टिन का प्लस फोर से ज़्यादा स्टेबल है, तो यहाँ पे टिन का जो प्लस टू स्टेट है खुद को भेजा है किसमें, प्लस फोर में, और मरकरी का जो प्लस टू स्टेट है उसको भेजेगा मरकरी के प्लस वन स्टेट में, यानी यहाँ भी क्या है रिएक्शन ऑकर करेगा, ये भी साथ में कोएग्जिस्ट नहीं करेगा, तो ऑप्शन ए और बी तो नहीं होगा। ऑप्शन डी का हम बात करते हैं, डी में क्या है कि आयरन का जो प्लस थ्री स्टेट है खुद को भेजेगा प्लस टू स्टेट में, और यहाँ पे क्या होगा जो आपका के आई में जो आई माइनस है उसको ऑक्सीडाइज कर देगा आई टू में, तो यहाँ भी क्या होगा ये पेयर कोएग्जिस्ट नहीं करेगा। ऑप्शन सी का हम बात करें तो सी में क्या है कि आयरन का प्लस टू सेट है और एस एन का प्लस टू है, तो एस एन प्लस टू से प्लस फोर जा, जाएगा भी तो उसमें क्या दिक्कत है कि iron plus two further reduce नहीं होगा, तो ये एस एन प्लस टू का ऑक्सीडेशन होने का टेंडेंसी तो है, बट यहाँ पे iron plus two further reduce नहीं होने वाला, तो ये प्रोसेस नहीं होगा, यानी इस केस में एस एन अपने प्लस टू में ही रहेगा और आयरन अपने प्लस टू में ही रहेगा। तो इन दोनों का जो कोएग्जिस्टेंस है वो पॉसिबल है साथ में, तो आपका जो ऑप्शन सी होगा ये होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। और ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस एंड सॉल्यूशन। मूव करता हूँ हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन में बोला गया है कि पोटेशियम क्लोरेट और oxalic acid and sulphuric acid को हीट कर रहे हो तो मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट किस एलिमेंट का इसमें चेंज होने वाला है। तो ध्यान देना आपका जो रिएक्शन होगा इसमें के सी एल ओ थ्री है प्लस ऑक्जेलिक एसिड है एंड सल्फ्यूरिक एसिड है, तो इसमें होता क्या है, तो के सी एल थ्री जो है तो यहाँ से के सी एल फॉर्म करेगा, ऑक्सिलिक एसिड जो है उसका ऑक्सीडेशन होकर सी ओ टू में जाएगा, ठीक है। तो मेनली यहाँ पे देखोगे तो आपका जो सी एल है उसका प्लस फाइव स्टेट लेफ्ट में है और यहाँ जा रहा है माइनस वन स्टेट में, यानी यहाँ पे क्लोरीन का ऑक्सीडेशन स्टेट छः से चेंज कर रहा है। ऑक्सैलिक एसिड में होता है कार्बन प्लस थ्री स्टेट में, जो कि यहाँ प्लस फोर में जा रहा था, यहाँ पे अल्टीमेटली वन कहीं चेंज हो रहा है। तो आप देखोगे तो ज़्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट किसका चेंज हो रहा है, तो चेंज हो रहा है आपका किसका, क्लोरीन का, ठीक है। इसमें टोटल कितने का चेंज हो रहा है, तो टोटल चेंज हो रहा है आपके कितना, तो चेंज हो रहा है टोटल छः का चेंज हो रहा है। और जो सल्फ सल्फर है वो बेसिकली जाता है के टू एस ओ फोर में, तो सल्फर में ऑक्सीडेशन स्टेट जितना था लेफ्ट में उतना ही क्या होगा राइट में होगा, इसमें कोई चेंज हो नहीं रहा है, इसलिए हम इसको कंसिडर नहीं कर रहे हैं, ठीक है। इनफैक्ट एच का भी ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पे चेंज नहीं हो रहा है, तो चेंज हो रहा था बेसिकली किसका, क्लोरीन एंड कार्बन का, कार्बन में चेंज हो वन का और क्लोरीन में चेंज हो रहा है छः का, तो मैक्सिमम चेंज किसमें होगा, क्लोरीन में। तो आपका जो ऑप्शन सी होगा करेक्ट होगा। ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस एंड सोल्यूशन। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों इस क्वेश्चन बोला गया है कि oxidation number of P in phosphate, sulphur in sulphate, तो फॉस्फेट में प्लस फाइव होता है और सल्फर का सल्फेट में होता है प्लस सिक्स, और क्रोमियम इन क्रोमेट डाइक्रोमेट तो ये होता है प्लस सिक्स। तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, तो plus five plus six plus six, यानी ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। तो ये था इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन एनालिसिस। मूव करता हूँ लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों बोला गया है कि एक मोल फेरस ऑक्सलेट का कंप्लीट ऑक्सीडेशन करने पे इन एसिडिक मीडियम आपका कितना मोल M N O four minus required होगा। तो ध्यान देंगे जो फेरस ऑक्सलेट होता है उसका अगर कंप्लीट ऑक्सीडेशन आप करते हो तो इसमें दो पार्ट है, एक है एफी प्लस टू और एक है ऑक्सलेट। आयरन प्लस टू का ऑक्सीडेशन होकर प्लस थ्री में कन्वर्ट होता है और ऑक्सलेट कन्वर्ट होता है सी ओ टू में। तो यहाँ पे दो कार्बन था, दो ले लो, तो यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन का लॉस होगा और यहाँ पे प्लस थ्री से जब प्लस फोर में कन्वर्जन होगा तो यहाँ पे दो कार्बन है तो दो इलेक्ट्रॉन का लॉस होगा। तो नेट लॉस कितना हो रहा है ऑक्सीडेशन करने में, तो इसका लॉस होगा नेट तीन इलेक्ट्रॉन का लॉस होने वाला है, ठीक है। तो फेरस ऑक्सलेट में आपका तीन इलेक्ट्रॉन का लॉस होगा। तो एम एन ओ फोर का बात करते हैं तो एम एन ओ फोर में अगर बात करते हो तो आपके पास अगर मीडियम एसिडिक होता तो खुद तो बहता है किसमें, प्लस टू में, तो प्लस सेवन से ज़्यादा प्लस टू, तो इसका एक मोल में पाँच इलेक्ट्रॉन गेन कर सकता है एक पार्टिकल में। तो मान लेते हैं आपके पास एक मोल दिया किसका हुआ, तो एक मोल दिया हुआ है आपके पास फेरस ऑक्सलेट का, तो एक मोल में आपका कितना लॉस है, तो आपका तीन मोल इलेक्ट्रॉन का लॉस होगा नेट।
तो गेन भी इतना ही होना चाहिए। तो आप क्या करो, लॉस गेन को इक्वेट कर दो। तो आप मान लो कि एम नो फोर का एक्स मोल लिया हुआ है, तो एक पार्टिकल में पाँच इलेक्ट्रॉन का अगर गेन होता है तो एक्स में क्या होगा, फाइव एक्स का गेन होगा। तो यहाँ पे लॉस तीन का है और गेन है फाइव एक्स का, तो यहाँ से एक्स निकल के आ जाएगा, तो एक्स हो जाएगा आपका थ्री बाई फाइव, यानी इसका वैल्यू हो जाएगा पॉइंट सिक्स मोल। ठीक है, तो इसका जो आंसर होगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी आपके पास नंबर ऑफ मोल्स ऑफ जो M N O four minus required होगा ये होगा पॉइंट सिक्स मोल। तो ये था इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन। इसको एक और तरीके से बना सकते हो, चूंकि ये REDOX REACTION है तो equivalent of ferrous oxalate C two O four equal to क्या होगा, equivalent of M N O four minus. तो यहाँ पे एन फैक्टर फेरस ऑक्सलेट का कितना होगा, तीन होगा, तो इसका मोल है वन इंटू एन फैक्टर। और आप मान लो एम एन ओ फोर माइनस का एक्स मोल मान लो, तो उसका एन फैक्टर कितना होगा, इसका पाँच होगा, तो यहाँ पे एक्स निकल के आ जाएगा थ्री बाई फाइव यानी पॉइंट सिक्स। तो ये था इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन एंड एनालिसिस। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन में आपसे बोला गया है कि ब्रोमीन का बिहेवियर बेस्ट किस ऑप्शन के अकॉर्डिंग डिस्क्राइब होगा। ध्यान देंगे यहाँ पे लेफ्ट साइड में ब्रोमीन का जो ऑक्सीडेशन स्टेट होगा ये होगा आपका जीरो, और राइट में यहाँ पे माइनस वन है और यहाँ पे प्लस वन है, यानी इस केस में क्या हो रहा है, ब्रोमीन जो है जीरो से प्लस वन भी जा रहा है, जीरो से माइनस वन भी जा रहा है, यानी इस केस में ये बहुत ऑक्सीडाइज एंड रिड्यूस दोनों हो रहा है। तो आपका जो ऑप्शन बी होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। ये थे इस, इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में। इस क्वेश्चन बोला गया है कि what is the oxidation of sulphur in the anion S O three minus two, तो ये होगा plus four, S two four minus two में हो जाएगा आपके पास प्लस थ्री, और S two O six minus two में हो जाएगा, ये हो जाएगा प्लस फाइव। अब आपको इसको ऑर्डर के अकॉर्डिंग अरेंज करना है, तो सबसे जो लोएस्ट होगा ये हो जाएगा किसमें, तो लोएस्ट हो जाएगा आपका S two O four minus two में, देन होगा सल्फाइट में, देन होगा S two O six minus two में, यानी आपका जो ऑप्शन ए होगा इसका करेक्ट आंसर होगा ऑक्सीडेशन स्टेट के इंक्रीजिंग ऑर्डर का। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में। बच्चों लोग इस क्वेश्चन में आपसे बोला गया है कि एफ ई थ्री ओ फोर में what is the oxidation of F E क्या होगा, तो सिंपली आप क्या होगा, इसको एक्स मान लो, तो three x plus four into minus two equal to क्या होगा जीरो, तो यहाँ पे थ्री एक्स इक्वल टू क्या होगा एट, तो एक्स क्या हो जाएगा एट बाई थ्री, यानी आपका जो ऑप्शन डी होगा ये होगा करेक्ट। ठीक है, डी होगा करेक्ट। अब ध्यान देना, इसमें आपको एक चीज़ और मैं बता रहा हूँ कि इसमें बेसिकली क्या होता है कि F E three O four basically आपका एक मिक्स ऑक्साइड होता है, इसमें बेसिकली एफ ई ओ और एफ ई टू ओ थ्री होता है, यानी इस F E three O four में आपका एक F E plus two set में होगा और आपका दो एफ ई जो है उसका ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होता है, प्लस थ्री होता है। तो ये जो एट बाई थ्री हम लोग आंसर डाल टिक कर रहे हैं, ये आपका एवरेज ऑक्सीडेशन स्टेट है, ये आपका एवरेज ऑक्सीडेशन स्टेट है। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस एंड सॉल्यूशन। मूव करता हूँ लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों ध्यान देना, इस क्वेश्चन बोला गया है कि सोडियम थायोसल्फेट यानी S two O three minus two को जब हम आयोडीन से ट्रीट करते हैं तो उसमें होता क्या है कि जो आपका थायोसल्फेट है खुद को कन्वर्ट करता है S four O six minus two में, यानी खुद को करता है प्लस टू से टू पॉइंट फाइव में, यानी खुद को करता है ऑक्सीडाइज, और आई टू को भेजता है आई माइनस में, यानी इसको होता है रिड्यूस करता है। यानी इसको बोलते हैं हम लोग टेट्राथायोनेट आयन। अपनी आपका ऑप्शन जो ए होगा, ऑप्शन ए क्या होगा, करेक्ट होगा। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस सॉल्यूशन। मूव करता हूँ हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन बोला गया है कि कौन सा ऑक्साइड है जो रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम नहीं करेगा। तो ध्यान देना, जिस ऑक्साइड में जो आपका एलिमेंट है अपने मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में होगा वो रिड्यूसिंग एजेंट की तरह बिहेव नहीं करता है। क्यों? क्योंकि अगर उसको रिड्यूसिंग एजेंट की तरह बिहेव करना होगा तो उसको फर्दर ऑक्सीडाइज होना पड़ेगा। तो अगर एलिमेंट अपने मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में होगा तो उसका फर्दर ऑक्सीडेशन पॉसिबल ही नहीं होगा। तो ध्यान देना, सी ओ टू में जो कार्बन है ऑलरेडी अपने मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में है, जो कि प्लस फोर होता है कार्बन का मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट। तो इस केस में ये इसका नेचर रिड्यूसिंग एजेंट की तरह नहीं होगा, तो आपका जो ऑप्शन ए होगा करेक्ट होगा। सी सी एल टू में क्लोरीन का ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फोर है और क्लोरीन का मैक्सिमम होता है प्लस सेवन, तो इसके पास स्कोप है खुद को ऑक्सीडाइज करने का। एन ओ टू में एन का प्लस फोर है तो एन अपने मैक्सिमम प्लस फाइव में कन्वर्ट हो सकता है। एस ओ टू में एस का प्लस फोर है जो कि अपने मैक्सिमम प्लस सिक्स में कन्वर्ट हो सकता है। तो इन सब में बी सी डी में रिड्यूसिंग एजेंट का बिहेव करने का आपके पास स्कोप है, बट ऑप्शन ए में नहीं है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए होगा। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस एंड सॉल्यूशन। मूव करता हूँ लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों आपसे हमने एक रिएक्शन दिया हुआ, बोला इसमें कौन सा रिड्यूसिंग एजेंट के बिहेव कर रहा था। ध्यान देना, इस रिएक्शन में आप देखोगे तो डाइक्रोमेट खुद को रिड्यूस कर रहा है और जो निकल है खुद को ऑक्सीडाइज कर रहा है। तो रिड्यूसिंग एजेंट का मतलब इसका ऑक्सीडेशन होगा। इन इस केस में निकल जो है बिहेव कर रहा है जे रिड्यूसिंग एजेंट की तरह, क्योंकि इसका ऑक्सीडेशन हो रहा है, यानी दूसरे को रिड्यूस करने में हेल्प कर रहा है। तो ये था इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन एंड आंसर। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन बोला गया है कि what is the oxidation state of I in H four I O six minus. तो ध्यान देना, सिंपली क्या करना, आई का एक्स मान ले तो फोर हो गया एच और उसका होगा प्लस वन, सिक्स ओ का माइनस टू मान लो इक्वल टू माइनस वन कर ले। अब सॉल्व कर लो आप आराम से, तो जो एक्स होगा तो four, four plus x minus twelve equal to minus one, तो यहाँ से होगा x minus eight equal to minus one, तो एक्स क्या हो जाएगा प्लस सेवन, यानी आपका जो ऑप्शन सी होगा इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। ये था इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन एनालिसिस। मूव करता हूँ लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग, इस वन शॉट एनालिसिस में हम लोगों ने REDOX CHAPTER के सारे पास्ट पेपर को कवर कर लिया है वन बाई वन। तो अगर इस सीरीज को आपने पूरा वॉच किया है तो आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है बहुत बढ़ चुका होगा। तो हम लोग नेक्स्ट मूव करते हैं अगले चैप्टर के वन शॉट एनालिसिस पे।